हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मैं दुर्गेश जायसवाल, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल E-Learning With Durgesh में। आज हम लोग एक महत्वपूर्ण अध्याय पढ़ने जा रहे हैं जो सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, लेकिन आपकी भर्ती परीक्षा के लिए ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि आपके सिलेबस में साफ-साफ लिखा गया है अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा। लेकिन एक एक करके क्रम से पढ़ेंगे, तो इसलिए पहली टॉपिक जो हमें पढ़ना उसका नाम है अक्षांश रेखा, जिसे हम कहते हैं latitude लाइन, जिसे हम क्या कहते हैं latitude, latitude लाइन, अर्थात जिसे हम अक्षांश रेखा के नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं उसे? अक्षांश रेखा कहते हैं। आइए हम एक एक तथ्यों पे काफी गहराई से सब कुछ पढ़ते हैं, आगे बढ़ते हुए चलेंगे। देखिए, किसी भी स्थान, किसी भी स्थान की स्थिति, जैसे अगर हमें पूरे पृथ्वी पर किसी भी जो स्थान का अगर हमें स्थिति ज्ञात करना हो तो उसके लिए हम दो प्रकार से क्या सकता है। अगर पहला देखा जाए, ये दो तरीका है। पहला तरीका जो है उसे हम खगोलीय स्थिति कहते हैं। खगोलीय स्थिति पहला क्या होता है, लिखना चाहे लिख लीजिएगा। पहला होता है खगोलीय स्थिति। क्या होता है? खगोलीय स्थिति। रुकिए, इसको हम प्लेन पेज पर लिखते हैं ताकि आपको हर एक बातें समझ। चलिए तो आगे हम लोग देखते हैं। देखिए, किसी भी स्थान का स्थिति का निर्धारण करने के लिए दो प्रकार है। पहला अगर हम प्रकार देखेंगे यहाँ पे, प्रकार नंबर एक, तो उसे कहते हैं खगोलीय स्थिति। क्या कहते हैं? खगोलीय। लिखना चाहे तो लिख लीजिएगा आप लोग, क्योंकि आज की टॉपिक आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, यकीन मानिएगा ऐसी सीरीज आपने कभी नहीं देखी होगी जहां पे सभी तथ्यों को एकदम विधिवत रूप से व्याख्या करके आपको पढ़ाई गई हो। इसे कहते हैं खगोलीय स्थिति। मानी किसी भी स्थान को बारे में जानने के लिए, उस स्थिति का पता लगाने के लिए हम क्या करते हैं, खगोलीय स्थिति का प्रयोग करते हैं। इसके अंतर्गत अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा का अध्ययन करते हैं। अगर हम दूसरा देखें तो दूसरा है कि किसी भी स्थान को जानने के लिए खासकर पृथ्वी या ग्लोब पर, वो होता है भौगोलिक स्थिति। वो क्या होता है? भौगोलिक, भौगोलिक स्थिति। क्या होता है? भौगोलिक स्थिति होता है। हमने क्या देखा? खगोलीय स्थिति और भौगोलिक स्थिति। इसमें क्या होता है, जिसमें किसी भी स्थान के समीपवर्ती जो स्थान होता है, स्थलखंड, जलराशि आदि को व्यक्त किया जाता है। लेकिन खगोलीय स्थिति को समझने के लिए ग्लोब या मानचित्र पर अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा को समझना जरूरी है। यहाँ पे क्या होगा आपका? अक्षांश रेखा और नीचे क्या होगा? देशांतर रेखा। तो हम किसी भी स्थान के खगोलीय स्थिति को जानने के लिए अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा का सहारा लेंगे। उसी के आधार पर हम लोग एक एक करके तथ्यों को पढ़ते चलेंगे। तो आप इसकी एक विधिवत नोट्स बना लीजिएगा और हम और आप मिलकर एक बेहतर सीरीज पढ़ने जा रहे हैं। यकीन मानिए आप ऐसी सीरीज अभी तक नहीं पढ़े होंगे। E-Learning With Durgesh पर हम सभी तथ्यों को आपको विधिवत रूप से व्याख्या करेंगे। तो फटाफट इस वीडियो को सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं इसके ठीक आगे की सीरीज पढ़ने के लिए।
चलिए अब हम पढ़ते हैं अक्षांश रेखा। अब एक प्रश्न उठता है कि अक्षांश रेखा किसे कहते हैं। अगर आप भी लोग कॉपी कलम लेकर बैठे होंगे तो हेडिंग बनाते चलिएगा। हेडिंग बनाइएगा कि अक्षांश रेखा किसे कहते हैं, तो फटाफट आप लोग हेडिंग बनाइएगा। देखिए अक्षांश रेखा क्या होती है। वैसे अगर वस्तुतः ग्लोब पर देखा जाए, देखिए ग्लोब पर देखा जाए तो ये पश्चिम से पूर्व माने वेस्ट टू ईस्ट खींची जाने वाली जो काल्पनिक रेखा है, इसे हम क्या कहते हैं, अक्षांश रेखा कहते हैं। ये आम बोलचाल की भाषा में हो गई। लेकिन वैसे देखा जाए, अगर वैसे एक परिभाषा के रूप में देखा जाए तो आप लिखिएगा कि अक्षांश रेखा किसे कहते हैं। तो अक्षांश रेखा ग्लोब या मानचित्र पर उत्तर से दक्षिण दिशा में मापी गई जो कोणीय दूरी होती है उसे हम अक्षांश रेखा कहते हैं। आइए कुछ महत्वपूर्ण बातों को समझाएंगे और उसके बारे में उसकी व्याख्या करेंगे। जैसे ये हमारा पूरा ग्लोब हो गया, क्या हो गया, ये हमारा पूरा ग्लोब हो गया। इस ग्लोब में यहाँ से हमने दो भागों में बांट दिया। जब दो भागों में बांटेंगे, ऊपर वाले हिस्से को हम उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, नीचे वाले को हम दक्षिणी गोलार्ध कहते हैं। जैसे यहाँ पे देख रहे होगा, आपको साफ साफ शायद यहाँ पे दिखाई भी दे रहा होगा कि यहाँ पे, यहाँ से बीच में जो जीरो डिग्री है इसे विषुवत रेखा कहते हैं। ये क्या हो गया आपकी, ये जीरो डिग्री है, इसे हम विषुवत रेखा के नाम से जानते हैं। इसके जो ऊपर का क्षेत्र है, ये नॉर्थ का जो क्षेत्र है, इसे हम उत्तरी गोलार्ध कहते हैं, और ये जो साउथ का क्षेत्र है उसे हम दक्षिणी गोलार्ध के नाम से जानते हैं। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं, इसके कुछ एक अन्य महत्वपूर्ण परिभाषा हम आपको बताएंगे, क्योंकि मैंने आपसे वादा किया है ऐसी अक्षांश रेखा की सीरीज आपने जीवन में कभी नहीं पढ़ी होगी। तो उस सीरीज को पढ़ने के लिए आपको थोड़ा सा धैर्य रखना होगा और वीडियो को अंत तक देखना पड़ेगा। आइए अब हम एक ध्रुव तारे के आधार पर, ध्रुव तारा जिसे आप पोलर स्टार कहते हैं, उस पोल स्टार के आधार पर अक्षांश रेखा की परिभाषा डिफिनीशन आपको बताते हैं। अब हम पोलर, ये हो गया पोल स्टार, ठीक है। आइए इसके बारे में लिखते हैं। देखिए उत्तरी ध्रुव के, के ठीक उत्तर में, माने उत्तरी ध्रुव के ठीक, यहाँ उत्तरी ध्रुव दिख रहा है आपको, ये उत्तरी ध्रुव यहाँ पे लिखा है। उत्तरी ध्रुव के ठीक उत्तर में, यहाँ पे उत्तर में ध्रुव तारा सदैव होता है, क्योंकि आपको को पता भी होना चाहिए कि उत्तरी ध्रुव, जो उत्तरी ध्रुव होता है वहां के ऊपर एक तारा होता है जिसे हम ध्रुव तारा कहते हैं, वह उत्तर दिशा की ओर गोता होता है, वह उत्तर दिशा को बताता है। तो आइए इसके बारे में जानते हैं। जो ध्रुव तारा की जो किरणें पृथ्वी के उत्तरी गोलार्ध, जो भौगोलिक ध्रुव है उस पर नब्बे अंश का कोण बनाती है। माने जो भौगोलिक ध्रुव है, यहाँ पे जो ध्रुव तारा का कोण होता है वो नब्बे अंश का होता है। कितने अंश का होता है? नब्बे अंश का कोण होता है। लेकिन ज्यों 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 ध्रुव से भूमध्य रेखा की तरफ बढ़ते हैं त्यों तो इसका जो आपतन कोण होता है, क्या होता है, आपतन कोण होता है, वो लगातार कम होता जाता है। क्या होता है? कम होता जाता है। और ये उत्तरी ध्रुव से दक्षिण स्थित जिन बिंदुओं पर ध्रुव तारे का आपतन कोण जितने डिग्री का होता है उन बिंदुओं को पश्चिम से पूर्व की ओर मिलाते हुए एक रेखा खींचते हैं जिसे हम अक्षांश रेखा कहते हैं। और इस प्रकार हम धीरे धीरे क्रम से जब भूमध्य रेखा की तरफ बढ़ते हैं तो भूमध्य रेखा की तरफ जाने पर क्या होता है, पृथ्वी पर देखिए यहाँ उभार है, देख रहे हैं यहाँ पे जो जो हम ध्रुव भूमध्य रेखा की तरफ बढ़े तो उभार बढ़ता जा रहा है, तो जिसका आपतन कोण होगा वो क्या होगा, लगातार कम होता जाएगा। और जब विषुवत रेखा में पहुंचता है उसका आपतन कोण जीरो डिग्री का होता है। इसलिए जो भूमध्य रेखा है वह उसका मान क्या है, वो जीरो डिग्री होता है। क्या होता है, जीरो डिग्री होता है। इसलिए इसे हम जीरो अंश अक्षांश रेखा के नाम से जानते हैं। विषुवत रेखा को हम जीरो अंश अक्षांश रेखा के नाम से जानते हैं। यहां तक उम्मीद करते हैं क्लियर हुआ, नहीं क्लियर हुआ तो मैं आपको दोबारा अच्छे से समझा रहा हूं, ठीक है। इसको स्क्रीनशॉट चाहे तो ले लीजिएगा अन्यथा, ताकि हम और आगे अच्छी तरीके से समझा सके, ठीक है। जैसे हमने क्या देखा, जैसे यहाँ पे ध्रुव तारे से, जैसे इस स्थान पर मान लीजिए इस स्थान पर साठ अंश का बना, जैसे माना यहाँ पे मान लीजिए पचहत्तर अंश का इसका आपतन कोण बना, तो यहाँ पे पचहत्तर अंश की रेखा खींचेंगे तो इसका जो होगा अक्षांशीय रेखा वो पचहत्तर अंश की होगी। यहाँ पे पता चला आपका तीस डिग्री है तो तीस डिग्री बना, यहाँ पे अगर हम आए पंद्रह डिग्री है तो पंद्रह डिग्री, माने आपतन कोण जितने अंश का बनेगा उतने अंश पर मिलाते हुए पश्चिम से पूर्व रेखा खींचेंगे, जिसे हम अक्षांश रेखा के नाम से जानेंगे। इसे हम क्या कहेंगे, अक्षांश रेखा, जिसका नामकरण अक्षांश रेखा के आधार पर होगा। और ये जो होगा ये दोनों गोलार्धों में होगा। कहाँ होगा, दोनों गोलार्धों में होगा। तो मैं आपको यहां तक उम्मीद करता हूं सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। मतलब अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, केवल केवल हम लोगों ने परिभाषा देखा कि दोनों गोलार्धों में पश्चिम से पूर्व खींची जाने वाली काल्पनिक कोणीय दूरी को हम अक्षांश रेखा कहते हैं। अब देखिएगा, अगर हम यहाँ पे आ, अगर यहाँ पे जीरो डिग्री, यहाँ पे भी जीरो डिग्री है, यहाँ से मिलाकर हमने एक रेखा खींची, दो खींची, तीन खींची, चार, तो यहाँ तक अगर एक हाफ चांदा अगर हम यहाँ पे लगाते तो यहाँ पे देख रहे चांदा, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक देखिए पंद्रह डिग्री यहाँ, पंद्रह डिग्री यहाँ, तीस डिग्री यहाँ, तीस डिग्री यहाँ, पैंतालीस यहाँ, पैंतालीस यहाँ, तो इनको मिलाते हुए हमने क्या किया, एक एक रेखा खींची। इस प्रकार क्या होगा, ये साठ हुआ, इस प्रकार अक्षांश रेखा बना। तो ऊपर उत्तरी गोलार्ध में इनकी संख्या नब्बे और दक्षिणी गोलार्ध में इनकी संख्या नब्बे, तो कुल अक्षांश रेखा की जो संख्या होगी वह कितनी होगी, एक सौ अस्सी होगी। यह परीक्षा में कई बार पूछा जा चुका है और पूछा भी जाता है, इसलिए यह पूरी तरीके से आप याद कर लीजिएगा, जान लीजिएगा कि दोनों गोलार्धों में नब्बे और नब्बे मिलाकर कुल एक कुल एक सौ अस्सी अक्षांश रेखाएं होती हैं। तो नोट बना के लिखेगा कि पूरे ग्लोब पर अक्षांश रेखा की संख्या एक सौ अस्सी है। आइए हम अब कुछ अन्य बातों को पढ़ेंगे, अन्य तथ्यों को भी पढ़ेंगे जो परीक्षा के लिए आपके लिए शायद महत्वपूर्ण हो जाएगा। देखिए, अगर ग्लोब या मानचित्र पर जब पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर समान अक्षांशीय कोण वाले स्थान को मिलाती हैं उन्हें हम अक्षांश रेखा कहते हैं, जैसा कि यहाँ पे हमने देखा, जैसा कि यहाँ पे भी आपने देखा दोनों गोलार्धों में ऐसा है, ठीक है, दिख रहा है आपको। अच्छा, आगे देखेंगे हम लोग कि ये पृथ्वी के धरातल पर वास्तविक रूप में नहीं खींची गई हैं। जितनी भी रेखाएं हैं ये पृथ्वी के वास्तविक रूप में नहीं है, ये सभी रेखाएं काल्पनिक रेखाएं। ये रेखाएं कैसी हैं, सभी क्या है, काल्पनिक रेखाएं हैं। कैसी रेखाएं हैं, सभी काल्पनिक रेखाएं हैं।
और ये पृथ्वी के धरातल पर नहीं है। क्लियर हुआ यहां तक बात? और ये ग्लोब पर मानचित्र पर एक दूसरे के समानांतर है। देख रहे हैं, जब ये एक दूसरे क्या है, ये समानांतर है, एक दूसरे के पैरेलल, ये इसके पैरेलल है, क्योंकि जब बराबर डिग्री पर खींचा गया है, इससे बात स्पष्ट और साफ है कि एक दूसरे के सदैव समानांतर होंगे, सदैव क्या होंगे, एक दूसरे के पैरेलल होंगे। कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? कोई दिक्कत? अब इन देशांतर रेखाओं के बीच एक डिग्री का अंतर होता है, माने इन दो देशांतर रेखाओं के बीच कितने का, एक डिग्री का अंतर होता है। कितने का, एक डिग्री का अंतर होता है। ठीक है, और हम ये जानते हैं एक डिग्री बराबर साठ मिनट होता है, एक मिनट बराबर साठ सेकंड होता है। ये भी आप जानते रहेगा, पैमाना होता है, ये भी अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे, इसके बारे में भी हम लोग अध्ययन करेंगे। लेकिन ज्यों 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 हम भूमध्य रेखा से, मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि जो जो हम भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण दिशा की तरफ बढ़ते हैं तो हमें एक चीज देखने, जानने, सीखने को मिलती है कि लगातार इनकी जो रेखा की लंबाई है ये लगातार छोटी होती जाती है और ध्रुवों पे पहुंचने के बाद यह एक बिंदु के रूप में हो जाती है। इसको समझने के लिए देखिए, ये यहाँ पे मैंने एक ग्लोब बनाया, रुकिए एक मिनट, मैं आपको अच्छे तरीके से इसको डिफाइन कर रहा हूँ ताकि आपको पूरी तरह से सारा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाए। देखिए मैं यहाँ पे आपको डिफाइन करके समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। जैसे हमारे ये ग्लोब हो गया, माना हमारी पृथ्वी ये ग्लोब है, यहाँ पे जीरो डिग्री हो गई, तो जो जीरो डिग्री हो गई, जो भूमध्य रेखा होता है, ये सबसे बड़ा अक्षांश रेखा होता है। कैसे? आपने बचपन में वृत्त पढ़ा होगा, तो वृत्त की सबसे बड़ी जो जीवा होती है वो व्यास होती है। जो जो हम व्यास से दूर हटते जाते हैं तो तो जीवा की लंबाई क्या होती है, कम होती जाती है। देख रहे हैं, जीवा की लंबाई क्या होती है, कम होती जाती है। इसी प्रकार जो जो भूमध्य रेखा से हम ध्रुवों की तरफ बढ़ते हैं, इनकी जो लंबाई होती है वो छोटी होती जाती है। बीच की दूरी नहीं, बात की ध्यान दीजिएगा, इनके बीच की दूरी समान रहेगी, ये दूसरे के समानांतर है, लेकिन यहाँ पे कम क्या होता है, यहाँ पे जो जो बढ़ते हैं तो, तो इनकी लंबाई जो है कम होती जाती है। और जो 90 डिग्री होता है वो यहाँ पे एक बिंदु के रूप में होता है। किसके रूप में? एक बिंदु के रूप में होता है। कैसा होता है? एक यहाँ पे एक बिंदु के रूप में होता है। तो जो 90 डिग्री होता है वो एक बिंदु के रूप में होगा। जब बिंदु के रूप में होगा तो हमने क्या देखा कि उत्तरी गोलार्ध में यहां से अगर देखा जाए, इस बिंदु से लेकर तो 89 रेखा हो गई, बिंदु छोड़ दिया जाए ये भी 89 हो गई, प्लस एक भूमध्य रेखा हो गया, तो भैया 89 प्लस 89 ठीक प्लस एक बराबर एक सौ उन्यासी। इसलिए पूरे ग्लोब पर कुल एक सौ उन्यासी अक्षांश रेखाएं हैं। कितनी है? एक सौ उन्यासी अक्षांश रेखा है। दूसरी तरफ अगर ऐसे भी देखा जाए तो 90 प्लस 90 दोनों गोलार्धों में है, माइनस दो क्योंकि बिंदु को हटा देंगे, प्लस एक, प्लस एक क्या है, जो भूमध्य रेखा है यह भी तो अक्षांश रेखा, इस प्रकार यह एक सौ उन्यासी रेखा हो गई। क्लियर? लेकिन यहाँ पे एक बात और स्पष्ट आपको करना है कि अगर पूरे ग्लोब पर 90 उत्तरी गोलार्ध में और 90 दक्षिणी गोलार्ध में है और एक जो बीच की रेखा है यह यह भी एक अक्षांशीय रेखा है, इसको भी जोड़ देंगे एक तो कितनी हो जाएगी? एक सौ इक्यासी। तो ये अलग अलग परीक्षाओं में अलग अलग इसके प्रश्न के उत्तर होते हैं, लेकिन आम बोलचाल की भाषा में जिस परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं अगर वहां पे देखा जाए तो आपको हमेशा 180 या 180 ही लगाना है। ठीक है, 180 ही लगाना है। इस बात को याद रखना है, इस बात को रट्टा मार के रखना है, हमेशा आपको 180 ही लगाना है, क्योंकि जो जीरो डिग्री होता है ये भूमध्य रेखा पे एक बिंदु के रूप में होता है, बिंदु को घटा देते हैं तो ये हो जाता है 178 प्लस एक जो भूमध्य रेखा का होता है इसे जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है एक सौ उन्यासी। इस प्रकार अगर कुल भूमध्य कुल ग्लोब पर रेखा पूछता है, यहाँ पे प्रश्न में अगर ये पूछ दिया कि एक अंश के अंतराल पर कुल अक्षांश रेखा की संख्या कितनी है, एक डिग्री के अंतराल पर कुल अक्षांश रेखा की संख्या ग्लोब पर कितनी है, तो वो होगा एक सौ उन्यासी रेखा होगा। ठीक है, जबकि उत्तरी गोलार्ध पर 90 होता है और दक्षिणी गोलार्ध पर भी 90 होता है। ठीक, इसलिए इसलिए जो बिंदु होता है वो रेखा में गणना नहीं होती। ठीक, क्योंकि जैसे यहाँ से गिना जाएगा ए एक एक दो तीन चार पाँच, एट्टी नाइन आएगा, एट्टी नाइन आएगा, यहाँ से एक छोड़ गिना जाएगी तो बिंदु के रूप में है ना। इस प्रकार कुल एक सौ उन्यासी रेखाएं होती हैं और ग्लोब पर एक सौ अस्सी, एक सौ इक्यासी। तो मैंने सभी पूरा विस्तृत रूप से बता दिया कि कैसे एक सौ इक्यासी होती हैं, कैसे एक सौ अस्सी होती हैं, कैसे उन्यासी होती हैं। लेकिन अगर एनसीईआरटी के डेटा पे देखेंगे तो एक सौ अस्सी ही होगी, नब्बे उत्तरी गोलार्ध में और नब्बे दक्षिणी गोलार्ध में होगी। इस प्रकार जो कुल संख्या होगी वह कितनी होगी, 180, 180 ही रेखा होगी। तो आपको अगर समझ में आ गया हो तो ठीक है, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और टेलीग्राम पे जुड़े रहिएगा दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh पर। फेसबुक पेज हमारा E-Learning With Durgesh है, Instagram Twitter E-Learning With Durgesh है, उन सभी पर भी आप लोग जुड़े रहिएगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने दो बातें सीखा। एक बात यह सीखा कि भूमध्य रेखा से जो जो ध्रुवों की तरफ बढ़ते हैं, अक्षांश रेखा की जो बीच की दूरी होती है वो तो कम नहीं होती, लेकिन इनकी लंबाई क्या होती है, लगातार कम होती जाती है और ध्रुवों पर जाने के बाद इनकी लंबाई शून्य हो जाती है, एक बिंदु के रूप में हो जाती है। इस प्रकार 90 डिग्री जो अक्षांश रेखाएं होती हैं उत्तरी दक्षिणी गोलार्ध में, वह एक बिंदु के रूप में होती है, ना कि एक रेखा के रूप में होती है। उम्मीद करते हैं यहां तक आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। देखिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, ऐसी वीडियो की सीरीज आपने जीवन में कभी नहीं देखा होगा, लेकिन जब तक आप वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे, इसको समझेंगे नहीं, तब तक आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर नहीं कर पाएंगे। चलिए और आगे देखते हैं। अब यहाँ पे कुछ महत्वपूर्ण चीजें पे को अध्ययन करते हैं, उस पर प्रकाश डालते हैं जो आपकी परीक्षा के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हो भी सकता है। जिसकी स्क्रीनशॉट अगर आपने क्लिक कर लिया हो तो आगे बढ़ें। ठीक है, आइए अब एक महत्वपूर्ण चीज पढ़ने जा रहे हैं और उसे ध्यान से पढ़िएगा, ध्यान समझिएगा, तभी आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाएंगे। एक छोटी सी हेडिंग बनाइएगा, आप सभी लोग जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं, आ, हेडिंग बनाइएगा, कि अक्षांशों की कोणीय दूरियां, अक्षांश रेखाओं की कोणीय दूरियां, एक छोटा सा बनाइएगा। देखिए भूमध्य रेखा के उत्तरी भौगोलिक ध्रुव या दक्षिणी भौगोलिक ध्रुव के मध्य जो कुल दूरी है, देखा जाए तो पृथ्वी की जो ध्रुवीय परिधि, ध्रुवीय परिधि समझ रहे हैं, ये देखिए पृथ्वी की, जैसे एक मिनट रुकिएगा मैं आपको दिखा दूं, ये ये अगर हमारा ग्लोब हो गया, छोटा मैं बना रहा हूँ, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो है ये पूरी लंबाई, यहाँ से लेकर यहाँ तक की ये जो लंबाई है, इसे हम क्या कहते हैं, ये पूरा पूरा ये ये क्या आता है ध्रुवीय परिधि। देख रहे हैं ये, ये देखिए ये पूरी लाइन, सॉरी यहाँ से यहाँ तक की अगर एक में होगा तो पूरा ये क्या होगा, ये ध्रुवीय जो परिधि है। आइए इसके बारे में अच्छे से आपको बताते हैं। जो हमारी ग्लोब, हमारी पृथ्वी है, इसकी जो ध्रुवीय परिधि है उसकी लंबाई यहाँ पे लिख रहे हैं चार हजार आठ किलोमीटर है। ठीक, कितनी है, चार चार हजार आठ किलोमीटर है। इस प्रकार एक गोलार्ध की, एक गोलार्ध समझ रहे हैं, माने यहां से लेकर यहां तक, जैसे करें यहां पे मैं हाफ बना देता, यहां से लेकर यहां तक अगर देखा जाए तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो हजार चार किलोमीटर। क्या हो जाएगा, दो हजार चार किलोमीटर, और नीचे वाला भी मिला देंगे दो हजार चार किलोमीटर हो जाएगा। लेकिन अगर उसकी आधी, माने जीरो डिग्री से लेकर अगर नब्बे डिग्री तक, माने अगर हम यहां से लेकर यहां तक, केवल जैसे हाफ है तो यहां से लेकर हम यहां तक, ये अगर एक टुकड़ा हम यहां से लेते हैं, मतलब इसका एक टुकड़ा हम यहां से लेकर यहां तक अगर हम लेते हैं तो ये होगा एक हजार दो किलोमीटर होगा। कितना होगा, एक हजार दो किलोमीटर होगा। क्या होगा, एक हजार दो किलोमीटर होगा। बात समझिएगा, जो पूरा था वो चार हजार आठ था, हाफ कर दिए उत्तरी गोलार्ध का अलग दक्षिणी गोलार्ध का अलग, तो क्या हो जाएगा, तब एक हो जाएगा दो हजार चार, उसमें भी आधा कर दिए, जीरो डिग्री से लेकर नब्बे डिग्री एक तरफ का कर देंगे तो एक हजार दो किलोमीटर हो जाएगा। अब एक हजार दो किलोमीटर में कुल कितने रेखाएं हैं, नब्बे अक्षांश रेखा। तो अगर हम एक हजार दो में नब्बे अंश अक्षांश रेखा से भाग देंगे तो दो रेखाओं के बीच में एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर की दूरी होगी। माने यहाँ पे बात स्पष्ट है कि दो देशांतर रेखा के बीच की जो दूरी होगी वह एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर होगी। अर्थात एक अक्षांशीय जो दूरी होगी वह कितनी होगी, इसमें एक अक्षांशीय जो दूरी होगी वह कितनी होगी, एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर होगी। मैं उम्मीद करता हूं यह चीजें आप सभी को समझ में आ गई होंगी। माने जो एक अक्षांश रेखा के बीच की दूरी है उस कितनी होगी, एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर होगी। और हम ये जानते हैं कि एक डिग्री बराबर, जैसा कि मैंने अभी कुछ देर पहले बताया था कि जो एक डिग्री होता है, एक डिग्री में साठ मिनट होता है, तो एक मिनट बराबर, तो हम यहाँ करेंगे एक मिनट बराबर, तो क्या करेंगे, एक मिनट को फिर साठ से भाग देंगे, और जब साठ से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन में अगर हम साठ से भाग देंगे फिर आएगा एक दशमलव आठ छः किलोमीटर। मतलब ये हो गया एक मिनट की दूरी। क्या हो जाएगी? एक मिनट की दूरी। माने हमने ये देखा कि एक मिनट अक्षांश रेखा की जो दूरी होगी, माने एक अक्षांश का साठवां भाग की जो दूरी होगी एक दशमलव आठ छह किलोमीटर होगी। वहीं दूसरी तरफ अगर सेकंड, क्योंकि हमें जानते हैं कि एक मिनट बराबर साठ सेकंड होता है, और जब एक मिनट बराबर साठ सेकंड होगा तो फिर कैसे लगेगा, आइए देखिएगा। इसे हमें जानते हैं एक मिनट बराबर साठ सेकंड, तो एक सेकंड बराबर एक दशमलव आठ छः में अगर हम फिर साठ से भाग देंगे तो क्या आएगा आपका जीरो दशमलव जीरो तीन एक किलोमीटर, अर्थात इकतीस मीटर। क्या आएगा? इकतीस मीटर आएगा। इकतीस मीटर आएगा। इकतीस मीटर किसमें होगा? यह होगा इकतीस मीटर बराबर एक सेकंड की दूरी होगी। माने ग्लोब पर जो एक सेकंड की दूरी होगी वह धरातल पर इकतीस मीटर के बराबर होगी। आइए इसे हम लोग पूरे मनोयोग के साथ पूरे अच्छे से प्लेन पेपर पर देखते हैं, ताकि आपको यहाँ से जो बातें हैं, जो कॉन्सेप्ट है, वो पूरी तरह से क्लियर हो जाए। तो फटाफट आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ताकि जो हम आपके तथ्य समझाएं वो पूरी तरह से आपको समझ में आ जाए, जितने लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं। चलिए ध्यान से ये हम आपको यहाँ पे स्पष्ट करते हैं सारे तथ्य को। तो जब हम यहाँ सारे तथ्यों को आपके सामने अगर स्पष्ट करेंगे तो यहाँ पे पहली चीज हमने क्या देखा कि जो पूरे पृथ्वी का जो ध्रुवीय परिधि है वो चार हजार कितना था, चार हजार आठ किलोमीटर था। कितना था? चार हजार आठ किलोमीटर था। क्लियर। उसके बाद हमने देखा जब इसको एक आ, उत्तरी गोलार्ध को या दक्षिण को किसी एक गोलार्ध को जो हमने निकाला तो कितना जो इसका आधा हो गया, दो हजार चार किलोमीटर हो गया। क्लियर। फिर हमने क्या देखा, इसका एक हिस्सा निकाला माने जीरो डिग्री से लेकर नब्बे डिग्री तक के बीच की दूरी यहाँ पे एक सौ एक हजार दो किलोमीटर मिला। एक हजार दो किलोमीटर जीरो अक्षांश से लेकर नब्बे अक्षांश तक है। अब अगर इसकी धरातल की दूरी निकालनी है तो जब धरातल की दूरी निकालनी है एक हजार दो में कुल अक्षांश रेखा नब्बे है, भाग देंगे तो हमें जो निकलेगा वो कितना है, वो एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर है। तो एक बात स्पष्ट हो गया कि एक डिग्री अक्षांश रेखा की जो बीच की दूरी या दो अक्षांश रेखा की जो बीच की दूरी है वो हमेशा कितनी होगी, वो हमेशा एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन किलोमीटर होगी। लेकिन हमें भी ये, आपको भी ये ज्ञात है कि हम ये जानते हैं कि एक डिग्री बराबर साठ मिनट होता है और एक मिनट बराबर साठ सेकंड होता है। तो ये, ये मिनट में हो गया, ये मिनट में है आपका और ये आपका सेकंड में है, ठीक है। तो ये सेकंड में, तो अगर हमें एक सौ ग्यारह दशमलव एक तीन को आ, फिर साठ से भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, एक दशमलव आठ छह किलोमीटर। माने एक ग्लोब पर धरातल पर जो दूरी निकलेगी वह एक दशमलव आठ छह किलोमीटर एक मिनट की दूरी के बराबर होगी। माने ग्लोब पर जो एक मिनट की दूरी, एक मिनट की दूरी माने एक डिग्री का साठवां हिस्सा की जो दूरी होगी वह एक दशमलव आठ छह किलोमीटर होगी, जबकि एक सेकंड की जो दूरी होगी फिर साठ से भाग देंगे जीरो दशमलव तीन एक किलोमीटर, मतलब इकतीस मीटर होगी। कितनी होगी? एक सेकंड की दूरी जो होगी इकतीस मीटर होगी। आप इसे स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिएगा, आप इसे स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रखिएगा, ये आपकी कई बड़ी भर्ती परीक्षाओं में काम आएगा जो बार बार पूछा जाता है। तो मैं उम्मीद करूंगा जो भी लोग इस वीडियो को लाइव देख रहे हैं फटाफट इसकी स्क्रीनशॉट रख लें और ऑनलाइन क्लास के लिए आप लोग six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास नोट संबंधित जानकारी भी ले सकते हैं। और ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हो चुकी है, अगर आपने अभी तक ऑनलाइन क्लास में दाखिला नहीं लिया है तो ऑनलाइन क्लास में दाखिला जरूर ले लीजिएगा, जहां पे आपको online class, PDF notes, practice set, अन्य सभी चीजें आपको क्रमवार क्रमशः मिलती रहेंगे। आगे बढ़ते हैं क्योंकि अभी क्लास खत्म नहीं हुई है, अभी क्लास और आगे पढ़नी है क्योंकि अक्षांश रेखा ही आपका एक बड़ा अध्याय है। ठीक है, तो चलिए एक एक करके हम आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करते हैं टॉपिक यहाँ से आपको समझ में आ गई होगी। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। पहले इसको इरेज करते हैं, ठीक है, ताकि अन्य चीजों को भी हम लोग पढ़ सकें। चलिए आइए अब कुछ अन्य बातों को, अन्य तथ्यों को भी हमें ध्यान से देखना है और पढ़ना है। जैसे यहाँ पे अगर हम देखें तो जो भूमध्य रेखा का व्यास है, जैसे जो भूमध्य रेखा का व्यास, जैसे ये जो भूमध्य रेखा होती है, जो पूरी पृथ्वी मान लिया, और जो भूमध्य रेखा होती है इसकी जो व्यास होती है वो है बारह हजार सात सौ पचपन किलोमीटर, वो होती है बारह हजार सात सौ पचपन किलोमीटर, कहीं बारह हजार आठ सौ किलोमीटर होती है, कहीं के किसी किताब में शॉर्टकट में बारह हजार आठ सौ किलोमीटर दे देता है। ये किलोमीटर में, ये सभी क्या है किलोमीटर में, ये विषुवत रेखा का व्यास है। लेकिन जो ध्रुवीय व्यास होता है, ये देखिए, ये जो ध्रुवीय व्यास होता है, ये देख रहे हैं, जैसे हमारी पृथ्वी हो गई, ये इसका ये ध्रुवीय व्यास हो गया, ये इसका ध्रुवीय व्यास है और ये इसका भूमध्य रेखीय व्यास है। ठीक है, जो ध्रुवीय व्यास होता है वह बारह हजार सात सौ बारह किलोमीटर होता है, वो बारह हजार सात सौ बारह किलोमीटर होता है। माने इन दोनों में बीच में तिरालीस किलोमीटर का अंतर होता है। एक प्रश्न परीक्षा में पूछा जा चुका है कि ध्रुवीय व्यास और ध्रुवीय व्यास भूमध्यरेखीय व्यास में कुल तिरालीस किलोमीटर का अंतर है, माने विषुवत रेखीय व्यास ज्यादा है और ध्रुवीय व्यास कम है, जिससे स्पष्ट होता है कि पृथ्वी पूर्ण रूप से गोल नहीं है। माने एक बात हमें और सीखने को मिला कि जो पृथ्वी है वो पूरी रूप से, आंशिक रूप से गोल नहीं है। आइए अब यहाँ से कुछ अन्य तथ्यों को हमें पढ़ना है। अब हमें यह देखना है कि विषुवत रेखा पर कौन-कौन से देश गुजरते हैं, जो परीक्षाओं में बार-बार पूछा जाता है। और अभी जाइएगा मत छोड़कर, क्योंकि अक्षांश रेखा में बहुत कुछ पढ़ना है। अक्षांश रेखा को ऐसी सीरीज हमें आपको पढ़ा देंगे कि भविष्य में कभी अक्षांश रेखा से सवाल आपके गलत नहीं होंगे। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, तब तक आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि मैं दोबारा बता दूं कि जो विषुवत रेखा व्यास होता है वह पृथ्वी की ध्रुवीय व्यास की अपेक्षा तिरालीस किलोमीटर ज्यादा होती है। जो विषुवत रेखीय व्यास होती है बारह हजार सात सौ पचपन।
दशमलव छह किलोमीटर होती है। किताबों में डायरेक्ट ये बारह हजार आठ सौ किलोमीटर मिलती है। दूसरी तरफ जो पृथ्वी की ग्लोब की जो ध्रुवीय व्यास होती है वो बारह हजार सात सौ तेरह किलोमीटर होती है। जी हाँ, बारह हजार सात सौ तेरह किलोमीटर होती है, जो विषुवत व्यास से तिरालीस किलोमीटर कम होती है, जिससे स्पष्ट होता है कि पृथ्वी पूरी तरह से गोली नहीं है और ध्रुवों की तरफ चपटी है। तो यहाँ एक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ। वीडियो को शेयर करिएगा, इसकी नोट्स बनाते चलिएगा, क्योंकि अक्षांश रेखा में इससे सरल, इससे आसान, इससे तथ्यों से पूर्ण आपको अन्य क्लास और वीडियो नहीं मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी साथियों का। क्लास अभी चलती रहेगी, परेशान ना हो, आगे बढ़ते हैं। चलिए मैं ओरली पहले एक बात आपको स्पष्ट करता चलूं। जैसे देखिए ये पूरा हमारी पृथ्वी हो गई, यहाँ देख रहे हैं ये जीरो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, ये जो जीरो डिग्री है इसे हम भूमध्य रेखा के नाम से जानते हैं। ये क्या है? ये भूमध्य रेखा है। इसके ऊपर नब्बे अक्षांश रेखा है, इसके नीचे नब्बे अक्षांश रेखा है। कुल अक्षांश रेखा की संख्या एक सौ अस्सी है। लेकिन हमने ये देखा कि जो जो ऊपर जा रहा है इनकी लंबाई बीच की दूरी नहीं, इनकी लंबाई देख रहे हैं लगातार छोटी हो जा रही है और ध्रुवों पर जाने के बाद एक बिंदु के रूप में हो जाती है। इसलिए अक्षांश रेखा में उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव का दो घटा देते हैं, माइनस दो प्लस भूमध्य रेखा एक जोड़ देते हैं। इस प्रकार एक सौ उन्यासी अक्षांश रेखा की कुल संख्या होती है इन दोनों नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश, उत्तरी ध्रुव और नब्बे डिग्री दक्षिणी ध्रुव को छोड़ने के बाद। एक बात स्पष्ट हुआ, इनके बीच की देखिए क्या क्या याद करना है कि अक्षांश रेखा पश्चिम से पूर्व खींची जाने वाली काल्पनिक कोणीय दूरी है। ज्यों ज्यों भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ बढ़ते हैं इनकी बीच की दूरी तो बराबर है, लेकिन इनकी जो लंबाई है वो क्या होती है, लगातार कम होती जाती है दोनों ध्रुवों पर। स्पष्ट। अब हम दूसरी चीज हमने ये देखा कि जो पृथ्वी है, जो हमारी पृथ्वी है, ये पूरी तरीके से क्या है, गोल नहीं है। कैसे? देखिए इसका जो ये देखिए ये व्यास है, जो ये व्यास है मतलब जो पृथ्वी का विषुवत रेखीय व्यास है, इसकी जो लंबाई है अभी हमने बताया वो क्या है, बारह हजार सात सौ पचपन, माने वो है आपका बारह हजार सात सौ पचपन दशमलव छह किलोमीटर। कहीं कहीं किताबों में आपको ये मिल जाता है कि बारह हजार आठ सौ किलोमीटर, जबकि जो ये यहां से यहां तक ये ध्रुवीय व्यास है, देख रहे हैं ये जो ध्रुवीय व्यास है इसकी जो लंबाई है वो बारह हजार सात सौ बारह किलोमीटर है, बारह हजार सात सौ बारह किलोमीटर है, कहीं तेरह कहीं बारह किलोमीटर आपको मिलता है। ठीक इस प्रकार इन दोनों के बीच में तिरालीस किलोमीटर का अंतर है, जिससे स्पष्ट होता है कि पृथ्वी क्या है, चपटी है, पूर्ण रूपेण गोली नहीं है। तो यहां भी तथ्य आपको समझ में आएगा, कॉन्सेप्ट आपको समझ में आएगा। उम्मीद करता हूं कि आपको जो मैं पढ़ा रहा हूं वो हर एक टॉपिक, हर एक बिंदु पूरी अच्छी तरीके से समझ में आ रहा हो। आइए अब कुछ अन्य तथ्यों को आगे पढ़ेंगे। अक्षांश रेखा में अभी बहुत कुछ पढ़ना है। अब थोड़ा सा ये देखते हैं कि भूमध्य रेखा किन किन देशों से होकर गुजरता है। तो क्या आप तैयार हैं? चलिए ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए अब कुछ महत्वपूर्ण तथ्य को देखते हैं जो परीक्षा में बार बार पूछा जाता है। अब जो लोग पढ़ेंगे एक लाइन लिखेगा कि भूमध्य रेखा से होकर गुजरने वाले कौन कौन से देश हैं, माने भूमध्य रेखा से गुजरने वाले जो भूमध्य रेखा पर स्थित कौन कौन से देश है, जहाँ किन किन देशों से ये भूमध्य रेखा ये जीरो डिग्री होकर गुजरता है। चलिए फटाफट आप लोग लिख लीजिएगा, हम एक तरफ से उनके नाम बोलते हैं और आप उसे लिख लीजिएगा। Ecuador, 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 Colombia, Brazil, Ecuador, Colombia, Brazil, Congo गणराज्य, कांगो गणराज्य, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, फिर केन्या, फिर है आपका उगांडा, उगांडा लिखना चाहिए, उगांडा, उगांडा, सोमालिया, सोमालिया है, साओ टोम, साओ टोम है, Sao Tome, Sao Tome, Principe, Kiribati, Principe लिखना चाहे लिख लीजिएगा, Principe, Kiribati, Kiribati, Principe, Kiribati, Maldives, Maldives, Indonesia, ये आदि ऐसे देश हैं जहां से ये भूमध्य रेखा होकर गुजरती है। एक बार ध्यान से लिख लीजिएगा, इक्वेडोर, कोलंबिया, ब्राजील, कांगो गणराज्य, केन्या, गैबन, ये अफ्रीका के हैं, गैबन, कांगो गणराज्य, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, Somalia, Sao Tome, Principe, Kiribati, Maldives, Indo Indonesia आदि ऐसे देश है जहां से भूमध्य रेखा होकर गुजरती है, जहां से हमारी जो भूमध्य रेखा है वो होकर गुजरती है। आइए आगे पढ़ते देखिए, अभी बहुत कुछ पढ़ना है, ऐसा नहीं है कि अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ लिया उतना ही काफ़ी है। अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ें पढ़ेंगे। माने इतनी चीज़ें पढ़ने को है कि आप विश्वास नहीं करेंगे कि अभी भी इतना कुछ पढ़ना है। जी हाँ, अभी इतनी चीज़ें आपको, इतनी फैक्ट चीज़ें हम पढ़ाएंगे कि आपको भविष्य में याद रहेगा कि वास्तव में आपने E-Learning With Durgesh पे जितनी भी अक्षांश रेखा जुड़ी तथ्यों को पढ़ लिया, इससे ज़्यादा बाहर आपकी कभी परीक्षा में नहीं आता। अगर यहाँ से प्रश्न आएगा तो अक्षांश देशांतर रेखा से, तो मेरी गारंटी है कि आपका प्रश्न कभी गलत नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अन्य तथ्यों की तरफ भी चर्चा करते हैं। चलिए आइए अब कुछ अन्य तथ्यों को भी पढ़ते हैं यहाँ पे, जो परीक्षा में आपके बार बार पूछी जाती हैं। जैसे सह अक्षांश रेखा किसे कहते हैं, सह अक्षांश रेखा किसे कहते हैं, तो आइए जानते हैं कि सह अक्षांश रेखा किसे कहते हैं। जरा कमेंट करके बताइएगा, जितने लोग लाइव हैं वो लोग फटाफट कमेंट करके बताएंगे सह अक्षांश रेखा किसे कहते हैं।
को latitude latitude लाइन। देखिए सअक्षांश रेखा क्या होता है, किसी भी अक्षांश रेखा से 90 अंश का जो अंतर होता है उसे हम सअक्षांश रेखा कहते हैं। जैसे अगर पूछ लिया जाए कि 20 अंश उत्तरी अक्षांश रेखा जो है उसका सअक्षांश क्या होगा, कुछ मत करिए, 90 में से 20 घटा दीजिए, क्या आएगा 70 अंश। जैसे आपने कम्प्लीमेंट्री एंगल पढ़ा है उसी तरह से इसको यूज करना है। किसी का भी सअक्षांश निकालना हो, सअक्षांश को उत्तरी तथा दक्षिणी नहीं लिखा जाता, वहां पर उत्तरी और दक्षिणी नहीं लिखा जाता। सीधी सी बात, किसी का भी सअक्षांश पूछेगा तो 90 में से घटा दीजिए। जैसे पूछ दिया 30 का सअक्षांश क्या होगा तो 90 माइनस तीस कर दिएगा, क्या आएगा 60। अगर कह दिया 50 का सअक्षांश क्या होगा तो 90 माइनस पचास बराबर 40 अंश। तो यहाँ पे उत्तरी दक्षिणी नहीं लिखा जाता, ये बात एकदम आप पूरी तरीके से कंठस्थ रखिएगा, पूरी तरीके से याद रखिएगा। इसके बाद भी अभी हम लोगों को अन्य बहुत सारे तथ्य पढ़ने हैं और लगातार क्रमशः एक एक करके अपने तथ्यों को, अध्ययन को आगे बढ़ाना है। अभी आज हम लोगों ने अक्षांश रेखा का भाग एक, पार्ट एक पढ़ा है। इसके बाद हम लोग आगे करके क्रमशः एक एक तथ्यों को पढ़ते चलेंगे। आज हम आपसे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पूछते हैं, उम्मीद करते हैं कि आप लोग उसका जवाब देंगे। और आप इस वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिएगा, इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा ताकि हम लोग और आगे बढ़कर अन्य तथ्यों को पढ़ सके और समझा सकें। देखिए, ऑनलाइन क्लास से जुड़ने के लिए आप सभी साथी six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास की जानकारी ले सकते हैं। टेलीग्राम ऐप पे अगर आप नहीं जुड़े हैं तो डेली क्लास के लिए टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा बिना स्पेस के दुर्गेश सर, आपके सामने E-Learning With Durgesh आएगा। E-Learning With Durgesh से जुड़िएगा। E-Learning With Durgesh फेसबुक पेज है, E-Learning With Durgesh आ, आपका इंस्टाग्राम, ट्विटर, यूट्यूब, आपको हर एक जगह E-Learning With Durgesh मिल जाएगा। आइए हम आपसे कुछ प्रश्न पूछते हैं। पहला, धरातल पर एक सेकेंड, धरातल पर एक सेकेंड में कितनी दूरी होती है? पहला प्रश्न। दूसरा प्रश्न, दूसरा प्रश्न है कि 40 अंश अक्षांश का सह अक्षांश रेखा क्या होगा? 40 अंश अक्षांश का सह अक्षांश रेखा क्या होगा? ठीक, अगला प्रश्न लिखिएगा। एक प्रश्न हम और आपसे पूछेंगे कि पूरे ग्लोब पर, पूरे ग्लोब पर अक्षांश रेखा की संख्या कितनी है? अगला प्रश्न, एक डिग्री अक्षांश रेखा के बीच की दूरी क्या होगी? के बीच की दूरी क्या होगी? ठीक, फिर उसके बाद आप ये लिखिएगा, चलिए इतना बहुत है क्योंकि इससे ज्यादा अगर हम आपसे पूछते हैं। और दूसरा, पृथ्वी की विषुवत रेखी व्यास क्या है?
विषुवत रेखी व्यास क्या है, ये चीज आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसे जानते रहिएगा। और ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हो चुका है आज से, उसमें ज्वाइन करने के लिए आप लोग six three zero six three double four three six seven पर व्हाट्सएप करके ऑनलाइन क्लास संबंधी जानकारी ले सकते हैं। आपका ऑनलाइन क्लास, पीडीएफ नोट्स और बाद में आपको परीक्षा से मैराथन क्लास मिलेगी। यह वीडियो तब तक आप देख सकते हैं जब तक कि परीक्षा आपकी समाप्त ना हो जाए। फिर टेलीग्राम पे आप दुर्गेश सर सर्च कर कर E-Learning With Durgesh से जुड़े रहेंगे। आप लोग अक्षांश रेखा की बहुत सारी वीडियो देखे होंगे यूट्यूब पर भी, अन्य जगह, जहाँ तीस मिनट में जो क्लास लगभग चलती है वहां पे टोटल अक्षांश देशांतर का सभी पढ़ा दिया जाता है। लेकिन आपने आज देखा होगा कि आपको तीस मिनट में केवल अक्षांश रेखा भी नहीं खत्म हो पाई, माने अक्षांश रेखा भी अपने आप में एक बड़ा अध्याय, एक बड़ा टॉपिक है। तो एक बार हम आपको ओरली स्पष्ट कर देना चाहेंगे, लेकिन अगली जब क्लास स्टार्ट करेंगे तो हम अन्य कुछ चीज़ें जो बची हुई हैं उसे हम दोबारा पढ़ाएंगे, जहां पे हम आपको कुछ प्रमुख चीज़ें पढ़ाएंगे। तापी भूमध्य रेखा किसे कहते हैं, kark rekha तथा मकर रेखा क्या है, उनसे होकर गुजरने वाले देश कौन कौन से हैं, उच्च अक्षांश और लघु वृत्त में क्या अंतर होता है, संक्रांति क्या होता है, विषुव किसे कहते हैं, और इन सभी ऐसे प्रमुख बड़े-बड़े तथ्य हैं जो परीक्षाओं में बार-बार पूछा जाता है। अस्वच्छांश किसे कहते हैं, इन सभी प्रश्नों का जवाब आप सभी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि अस्वच्छांश किसे कहते हैं, क्यों कहते हैं, तो उसे उपोष्ण उच्चवायु दाब भी कहा जाता है, उसका क्या ऐसा कारण है। तो बहुत कुछ आपको पढ़ने को मिलेगा। इसी तरह E-Learning With Durgesh पर आप बने रहिएगा, इस वीडियो को अपने सभी साथी मित्रों को शेयर करिएगा और आपको इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। अगर सरकारी नौकरी करनी है तो E-Learning With Durgesh के साथ जीएस पढ़नी है और हम लोग आपके साथ मिलकर तैयारी जीत की करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। आपको कोई प्रश्न हो, कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं, आप बता सकते हैं। कुछ सेकंड बाकी है क्योंकि ऑनलाइन क्लास में बातें करना उचित नहीं, वरना क्लास काफी लंबी हो जाती है। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।